eijaz khan के अकाउंट में बचे कुछ ही हज़ार अपने दोस्त से कर्ज लेकर बिग बॉस के घर में पहुंचे। आखिर क्या है पूरी अपडेट, सारी बातें बताऊंगी, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। हमारे सोशल मीडिया पेजेस को भी फॉलो करें जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा। बिग बॉस के घर में eijaz khan के लिए जो ये वक्त है वो बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव वाला रहा और इस, इसको लेकर eijaz khan जो है वो बहुत ज़्यादा इमोशनल भी हो गए। जिस तरीके से kavita kaushik ने नेशनल टीवी पर उनको you know नीचा दिखाया या फिर जिस तरीके से उन्होंने बात कही जो उनको नहीं बोलनी चाहिए थी कि मैंने इसको खाना खिलाया, इसको मैंने अपने तीन दिन तक अपने गोद में रखा, इस तरीके की तमाम चीज़ें जो उनको नहीं बोलनी चाहिए थी, जिसके बाद कहीं ना कहीं आ, जो eijaz khan है वो बहुत ज़्यादा आहत हुए हैं कविता के इस बात से। कविता ने यहाँ तक कह दिया कि हम दोनों दोस्त नहीं हैं, ये जानबूझकर मुझे दोस्त बन, बना रहा है, ये मुझे बदनाम करने की कोशिश कर रहा है, तो इस तरीके से इसने मेरा यूज़ किया है। तो इस तरीके से सारी बात kavita kaushik ने कही थी। अब शार्दुल पंडित की अगर बात की जाए तो नॉमिनेशन में वो भी है और जिसको लेकर वो बहुत टेंशन में है और वो सोच रहे हैं इसी सबको लेकर और कहीं ना कहीं उनको बाहर निकलने का डर भी सता रहा है। जैसे कि हमने एक वीडियो में देखा कि वो वहाँ पर बैठे हुए हैं, उनके पास eijaz khan जाते हैं और इसी सबको लेकर वो बात करते हैं। वो कहते हैं सबसे पहले कि उनके अकाउंट में, यानी कि eijaz khan के अकाउंट में सिर्फ चार हज़ार रुपये ही थे और वो बिग बॉस के घर में जब आए तब उन्होंने 1.5 लाख जो है अपने दोस्त से कर्ज लिया, जो जो कि बाहर निकलने के बाद चुकाने भी है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि तू हिम्मत मत हार। उनका वो आगे कहते हैं कि शार्दुल तुम्हें बोलना होगा, उम्मीद मत खो, रो, अपना गुस्सा निकालो, गुस्सा दिखाओ, अपने भांजे के चेहरे को याद करो, माँ के चेहरे को याद करो, गुस्से को अपने अंदर उबलने दो और फिर उसको बाहर लेकर आओ। इस तरीके से जो है वो उनको समझाते नज़र आ रहे हैं। शार्दुल की कंडीशन भी हमें पता है, उन्होंने पहले ही इस बारे में जानकारी दी थी कुछ महीनों पहले कि वो आ, उनके पास कुछ भी पैसे नहीं हैं, उनके पास इलाज के लिए भी पैसे नहीं हैं, उनको काम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो इस तरीके से बातें कही थी और साथ ही उन्होंने बिग बॉस की भी तारीफ़ की कि बिग बॉस ने उनको इस सिचुएशन में अब जाकर काम दिया है। और शार्दुल की ये बात सुनने के बाद कहीं ना कहीं जो फैंस हैं वो बहुत ज़्यादा इमोशनल हुए हैं और शार्दुल की मदद करने की बात कर रहे हैं। वहीं फैंस दूसरे फैंस से गुहार लगा रहे हैं कि इस हफ्ते शार्दुल को बचाना चाहिए क्योंकि वो नॉमिनेशन में है। तो इस तरीके से जो है तमाम चीज़ें हुई है। साथ ही eijaz khan की बात की जाए तो eijaz khan कुछ दिनों पहले डिप्रेशन के भी शिकार हुए थे, जिस बात की जो है खुद ही उन्होंने बिग बॉस के घर में जानकारी दी। उन्होंने कहा कि किस तरीके से वो डिप्रेशन से जूझ रहे थे, उनको अकेले में रहने से बहुत ज़्यादा डर लगता है। तो इस तरीके से पूरी बात हुई है। वेल, इसको लेकर अब आप क्या सोचते हैं, क्या आप शार्दुल पंडित को बचाने वाले हैं इस हफ्ते, हाँ या नहीं? ज़रूर बताइए नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए टेक केयर।